नमस्कार दोस्तों, एक नई लर्निंग के साथ हाजिर हूँ और आज की स्टॉक लर्निंग में हम लोग जानेंगे एक ऐसी कंपनी को जो कंपनी कहती है बियॉन्ड बाउंड्रीज की बात करती है। ग्लोबल टेक्नोलॉजी लीडर के लिए इनका कहती है कि हम टेक इनेबल्ड वीज़ा का काम हमारे पास है, consulars and the citizen service को लेकर के, जहाँ पे ये देखा गया कंपनी में जो चाहो पासपोर्ट सर्विस की बात किया जाए, वीज़ा सर्विस की बात किया जाए, ई वीज़ा असिस्टेंस की बात किया जाए, गवर्नमेंट सर्विसेज के बात किया जाए या फिर अटेस्टेशन सर्विस को लेकर देखा जाए, जिसका नाम है बीएलएस। ये कंपनी के बारे में देखते हैं, क्रेडेंशियल डिजिटल फिंगरप्रिंट सर्विस की बात करती है और कंपनी कहती है जो trust global tech enable service partner for government and citizen, दोनों के लिए इनके पास कामकाज है। इसमें मुख्य तौर पे देखा जाती है कि ये इनका कामकाज वीज़ा, इसके अलावा कहती है जो सिटीजन्स के लेकर के, इसके अलावा ई वीज़ा को लेकर के और biometric and identific identity management services को लेकर कामकाज है। फर्स्ट जो कि फास्ट फैक्ट की बात किया जाए तो कहती है जो among the top two player in the visa passport इस सेक्टर में दो हैं, इसमें उन्नीस साल का इनका एक्सपीरियंस हो चुका है ग्लोबली लेवल पे। छियालीस क्लाइंट हैं जो कि government spirits across the global के बेसिस पे। करीब छियासठ कंट्री में इनका कारोबार चलती है और साठ हज़ार से ज़्यादा एम्प्लॉय की बात करती है, ऑन रोल एसोसिएट की बात करती है, पचास हज़ार से ज़्यादा कहती है working in the governments diplomatics mission को लेकर कंपनी का है और कहती है दो सौ बत्तीस मिलियन का application process up to dated की बात उन्होंने कहा है। ये कंपनी के बारे में थोड़ा सा समझते हैं जो कि मार्केट में लिस्टेड है। लिस्टेड है तो क्या क्या एक्सपेक्टेशन है और इसका जो कारोबार है जो कि वीज़ा और सर्विसेज से लेकर के और बाकी गवर्नमेंट सर्विस को लेकर के, इससे आने वाले फ़ायदे नुकसान कितने कहते हैं और फ़ायदे नुकसान के बेसिस पे मार्केट में इनकी स्टॉक की डिमांड और सप्लाई कितने एक्सपेक्टेशन के साथ कामकाज कर रही है। इसलिए हम थोड़ा सा पार्ट्स को समझने के प्रयास करेंगे जहाँ पे फंडामेंटल से टेक्निकल ट्रेंड को दर्शाते हुए देखते हैं क्या कहते हैं। बुक वैल्यू है नियरली तीस रुपये का, इंट्रिंसिक वैल्यू उसके तीन गुने से ज़्यादा का आंकड़ा दिलाती है। अर्थात यहाँ पे देखा जाए करंट प्राइस तो हायर टू हायर करीब करीब चार सौ चौहत्तर तक गया था, लेकिन दोबारा इसमें प्रॉफिट बुकिंग का सिलसिला चल रहा है। अब ये ट्रेंडिंग कब तक चलेगा और क्या केवल इसके आकार पे नहीं छोड़कर ये इसके बेसिस पे देखा जा सकता है कि इसकी डिमांड कितनी है। इसके अकॉर्डिंग कहता है कि ओवर वेटेज है, लेकिन क्या लगता है कि आने वाले समय में इसके स्टॉक की प्राइस छः सौ तक जाएगी। मैं आपको रफली कोई डेटा की बात नहीं कर रहा हूँ, इसके पीछे कुछ कारणों को समझेंगे तो क्या छः सौ तक पॉसिबल है या कुछ और नंबर की बात तो नहीं कर रही, या ऐसा बात तो नहीं है कि इसके स्टॉक लुढ़क करके तीन सौ के बॉटम पे आ जाएगी।
जहां आरओसी और आरओई करीब तीस परसेंट से ज़्यादा की रिटर्न करती है। प्रमोटर होल्डिंग भी करीब इकहत्तर परसेंट के आसपास की है। कर्ज की तरफ देखें तो कर्ज बिल्कुल फ्री के तौर पे है, लेकिन करंट रेशो का जो माप है ना वो काफ़ी ज़्यादा कहता है। इसके लिए एक रिकन्सिलेशन करना ज़रूरी है, जिसके लिए हमने एक फार्मूला पे काम किया है और उसके लिए कहते हैं रिस्क टू रिकन्सिलेशन, अर्थात रिस्क मार्केट है तो मार्केट में रिस्क होगा, चाहे कारोबार हो, कारोबार कोई भी हो, चाहे स्टॉक मार्केट की कारोबार ही क्यों ना हो या कोई ग्रोसरीज की कारोबार की बात, कोई भी कारोबार होगा तो रिस्क होगा। रिस्क के साथ हम रिकन्सिलेशन समझेंगे। रिकन्सिलेशन हमारे पार्ट्स होती है जिसमें पीएल का पार्ट्स, बैलेंस शीट की पार्ट को आपस में कंपेयर करते हैं। इसके अलावा जो ट्रेंड की ट्रेंडिंग व्यू की बात करें उसको लेकर के हम समझने की प्रयास करते हैं। चलिए पहले कड़ी में समझने के प्रयास करते हैं इसकी कुछ फंडामेंटल फाइनेंशियल सिचुएशन को लेकर के, जहाँ पे क्या आंकड़ा दिलाती है। आंकड़ा की बात करें तो यहाँ से लगातार क्या कर रही है, अपनी ऊंचाइयों को टच करने में कामयाबी हासिल कर रही है from the in the quarter on quarter basis पे लगातार ही। ऐसे ईयरली बेसिस की डेटा की बात किया जाए तो कहती है ईयरली बेस डेटा बेसिस भी लगातार क्या कर रही है, कोविड की सिचुएशन के बाद की बात किया जाए तो ऊंचाइयों पे चलने में कामयाबी हासिल करती हुई नज़र आती है और लगातार बढ़ती हुई ही नज़र आती है। इसी तरह की नंबर को बात करके देखा जाए तो नंबर जो क्वार्टरली करीब एक सौ अस्सी करोड़ के आसपास का आंकड़ा था वो पाँच सौ करोड़ के आसपास आंकड़ा को टच कर रही है। Profitability year on quarter on quarter basis पे ग्रोथ लगातार इंक्रीज करती हुई नजर आती है, कुछ टाइम को छोड़ दिया जाए तो। ईयरली बेसिस की डेटा है वो लगातार साढ़े चार सौ करोड़ वाली टर्नओवर जो पंद्रह में हुआ करता था, चौबीस के डेटा और उसके बाहर के डेटा की बात करें तो करीब सत्रह सौ करोड़ के आसपास पहुंचने के कगार पे चल रही है। और जिसके साथ साथ प्रॉफिटेबिलिटी देखा तो प्रॉफिट बढ़ रही है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी इंक्रीज करती नजर आती है। मतलब कंपनी में अभी तक क्या दिख रही है, क्लैरिटी के साथ हायर टू हायर को टच करने के आसार से ऊपरी सतह पे कामकाज करती हुई नजर आती है। लेकिन कुछ रिस्क फैक्टर को समझते हैं तो रिस्क कहते हैं बिल्कुल जीरो। इस कंपनी में रिस्क नहीं के मुताबिक कहता है और इसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो परसेंटेज ऑफ रिस्क कितना कहता है, क्योंकि सबसे पहली बात होता है जो कर्ज कितना है कंपनी के पास। तो कर्ज जहाँ पे हमने कहा कि कर्ज मुक्ति की तरफ चल रही है, ऐसा बात नहीं है, इन्होंने कर्ज को थोड़ा सा बढ़ाया है कंपैरिजन टू द तेईस दो हज़ार तेईस के डेटा बेस के। चौबीस में उन्होंने कर्ज बढ़ाया, कर्ज बढ़ाकर उनके फिक्स एसेट बढ़े और बाकी सारे कुछ एस्पेक्ट भी बढ़े, लेकिन परसेंटेज क्या कहती है इनको रिस्क को तो कहते केवल केवल चालीस करोड़ का। तो खास करके मैं बताऊं, मुझे इनकी हर एक सिस्टम्स अच्छी इसलिए लग लग पा रही है जो इनके सोलह सौ के अकॉर्डिंग इनका देखा है तो प्रॉफिटेबिलिटी बनी हुई और मार्केट में चालीस करोड़ की पैसे ही लगे पड़े हैं और इसलिए इनके पास करीब करीब पैसे निकल चुके हैं, हाथ में आ चुका है।
इनका फंडामेंटल स्ट्रांग है, जहाँ पे बैलेंस शीट फिगर भी जो हमने देखा वो भी क्या कहती है, लगातार स्ट्रांग टू स्ट्रांग की बात कर रही है। और अच्छी बात है जो जितना इनकी लायबिलिटी बढ़ी है उससे ज़्यादा ही एसेट्स में क्या हुई है, वृद्धि देखने को मिला है। अब एक सवाल और आती है, क्या भाई निवेशक क्या है? तो निवेशक इस कंपनी को लेकर के सबके सब बुल हैं। कहते हैं ना बुल, अर्थात बुल क्यों है? क्योंकि एफआई के पास कोई पोजीशन बहुत ज़्यादा नहीं था, लेकिन धीरे धीरे करके सितंबर तक में डेटा को देखेंगे तो बढ़-, बढ़ती हुई नज़र आती है। डीआई के पास बहुत ज़्यादा नहीं था, डीआई ने अपनी पोजीशन को बढ़ाई, बढ़ाती नजर आती है। शिफ्ट कहाँ से करती है? आम पब्लिक से शिफ्ट करती हुई नजर आती है, जबकि प्रमोटर भी थोड़ा सा होल्डिंग को बेच के निकली है यहाँ से। और जहाँ पे भीड़ की बात किया जाए तो जो नए प्लेयर की बात करते हैं कंपनी में, वो करीब करीब कह सकते हैं कि पच्चीस हज़ार के आसपास के न्यू प्लेयर इस स्टॉक को डिमांड को लेकर आई है, जिसकी वजह से मार्केट में जो डिमांड बनी वो बढ़ती नज़र आती है। और जहाँ पे वॉल्यूम है, वॉल्यूम में लगातार क्या कर रही है, अपनी ऊंचाइयों को टच करने में हेल्प कर रही है। अब एक सवाल आता है कि इनको लेकर के क्या किया जाता है और इसको मार्केट में एक लंबी ऊंचाई पर जाने के बाद मार्केट एक लंबी गिरावट क्यों दर्ज की? इसके पीछे भी कुछ कारण होंगे, उसके प्रति हम कुछ कुछ आंकड़ा का समझने की प्रयास करेंगे, क्योंकि लेटेस्ट सेंटिमेंटल इसके बारे में ऐसा कोई अपडेट फिलहाल तो नहीं देता है कंपनी को लेकर के। फर्स्ट क्वार्टर का रिजल्ट जब आया था तब कंपनी ने अपने अपडेट दिया था कि हमारे पास इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन में कहा था कि हमारे पास जो कारोबार है वो सब कारोबार की बात उन्होंने कहा। कंटेंट जो था वो बी एस इंटरनेशनल को लेकर कंसोलिडेटेड डेटा की बात करती है। इसके अलावा जो बाकी एस्पेक्ट की बात करें, यहाँ पे performance highlight and the B S इसको लेकर कहती है, उनमें हाईलाइट की बात करती है कि हमारे पास जो वीज़ा का कारोबार है, वीज़ा एंड कंजू कंसुलर बिजनेस को लेकर के, उसमें कहते हैं कि हमारे वाई वाई में करीब चालीस पैंतीस परसेंट के आसपास उछाल हुई, जो कि चार तो चौदह करोड़ की आंकड़ा था। ईबीटा मार्जिन भी करीब एक्सपेक्टेड छः सौ बेसिस पॉइंट से इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। और डिजिटल सर्विस में भी देखने को मिला कि वाई वाई में आप अठहत्तर करोड़ का आंकड़ा टच करती है और मार्जिन ओवर की बात करें तो पंद्रह परसेंट के आसपास मार्जिन भी बनाती नजर आती है। कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्नैपशॉट उन्होंने कंपनी ने दिया, जहाँ पे कहती है अट्ठाईस percent Y Y return return बनाती है, ईबीटा करीब छियासठ परसेंट बनाती है, ईबीटा ईबीटाज मार्जिन की बात करीब सत्ताईस परसेंट के आसपास बनाती है और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स सत्तर परसेंट की और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स मार्जिन भी करीब चौबीस परसेंट के आसपास बेसिस पॉइंट। कंपनी का फंडामेंटली स्ट्रांग है, स्ट्रांग के साथ साथ एक कहते हैं ना फ्यूचर एक्सपेक्टेशन के साथ कामकाज कर रही है, जहाँ पे रिवेन्यू लगातार इंक्रीज करती है। और उन्होंने कहा कि हमारे पास इंटरनेशनल एफ जो कि शायद दुबई की बेस्ड कंपनी होगी इनकी, जहाँ पे कहती है कि इनके कामकाज जो हैं वो सब्सिडरी कंपनी यूके में है, यूएसए, यूएई और रशिया जैसे देशों में फैली हुई है। डिजिटल सर्विस में कहते हैं कि हमारे पास स्टारफिन्स इंडिया और बाकी सारी कंपनी इनके पास बीसी बिजनेस बीसी बिजनेस को लेकर के कामकाज करती हुई नज़र आती है। आखिर में इनके पीयर्स कौन है तो कहते हैं क्रावल फिन, पीवी फिनटेक्स। अब मुझे लगता है कि इनका काम है, कहती है कि ये कंपनी क्या करती है। कंपनी की तरफ देखते हैं तो कंपनी कहती है हम तो काम काज करने वाले हैं इसमें टूर ट्रेवल्स एंड रिलेटेड सर्विसेज में, और यहाँ कहती है जिनका काम है सॉफ्टवेयर के लिए। आपस में मुझे लगता है कॉन्ट्राडिक्शंस होती है, इसीलिए कुछ एस्पेक्ट को हम समझेंगे तो इनका कारोबार जो रहा वो उसका किस सेगमेंट से सबसे ज़्यादा पैसा कमा के लेती है। यदि सेगमेंट वाइज कंपनी ने फाइल किया होगा तो ऐसा कोई भी डेटा सेगमेंट वाइज उन्होंने नहीं डेटा दिखाया है। तब भी चलिए हम इसको कुछ कंक्लूजन की तरफ चलते हैं और चार्ट लेवल पे देखें कि लगातार जो गिरावट हुई उसके पीछे कुछ कारण होंगे और प्रॉफिट बुकिंग का क्या हिसाब किताब होता है उस पर चर्चा करेंगे। तो रिस्क टू रिवार्ड में देखें, risk to reconciliation complete parts हो गया, जहाँ पे लगातार फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग की बात करती है कंपनी, लगातार इक्विजिशंस की बात करती है कंपनी। देखा जाए तो इक्विजिशन इक्विजिशंस की बात नज़र आती है चार तारीख को, उससे पहले भी इन्होंने इक्विजिशन को लेकर कहा था, अर्थात कंपनी प्रेस रिलीज में चार तारीख को प्रेस रिलीज भी जारी करती है एक्विजिशन को लेकर की अपडेट दिया होगा। कॉर्पोरेट एक्शन में कंपनी कुछ देती है तो कहती है फाइनल डिविडेंड भी कंपनी देती है, कुछ ना कुछ पार्ट अपने निवेशकों को देती है। इस साल में कंपनी करीब एक रुपये के आसपास डिविडेंड भी देती है, जो कि इनकी फेस वैल्यू सर कितना दो रुपये के आसपास का आंकड़ा दिलाती थी ना, तो शायद एक रुपये का मतलब हंड्रेड परसेंट की क्या देती है डिविडेंड भी देती है। और इसके अलावा यदि कंक्लूजन की तरफ चले तो कंपनी ऑलमोस्ट डेट्स फ्री के तरफ तरफ भगती नजर आती है, रिटर्न अच्छी खासी देती है, रिटर्न अच्छी खासी, प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी खासी की बात करती है, और जो कि होल्डिंग है वो थोड़ा सा डिक्रीज कर रहा है, उसमें बहुत डिक्रीज अभी तक नहीं किया है। अभी भी मेजोरिटीज़ की यदि बात किया तो सबसे ज़्यादा मेजोरिटी किसके पास है, प्रमोटर के पास ही रखी है। और इनके तरफ से यदि हम इन पर पहलुओं पर ध्यान दें जो कि कह सकते हैं रिटर्न ऑन एक साल में करीब सैंतालीस परसेंट और पिछले पाँच साल में करीब अठारह सौ परसेंट की उछाल दिया है। अब एक सवाल आता है क्या भाई इसमें ना यदि मार्केट ने एक बॉटम लिया, अब मैं ये नहीं कहता आपने बॉटम पे लिया या टॉप पे लिया या किस प्राइस पे लिया, आ, हम एक गोल्डन रूल पे ऑनलाइन डिस्कस करते हैं और गोल्डन रूल ये कहता है मार्केट को लेकर के, जब खुद की डिसिप्लिनरी आइटम्स को लेकर के मैं बात करूँ, डिसिप्लिन फाइनेंशियल डिसिप्लिन को लेकर के, जो जब भी लिया है तो एक तो Stock Market में कहते हैं सबसे पहले रिस्क है, तो रिस्क है तो रिस्क को क्या करना चाहिए, रिस्क को मिनिमाइज करना चाहिए, मैक्सिमाइज करना चाहिए, रिस्क को मिनिमाइज करना चाहिए, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना चाहिए। तो प्रॉफिट को लेकर क्या कहती है इनका, जैसे ही कुछ प्रॉफिट बनती है तो प्रॉफिट को कहते हैं बुक करके घर ले जाना चाहिए। जब प्रॉफिट बुक करके घर ले जाएंगे तभी कुछ बनेगा। और मार्केट में हमेशा ट्रेडिंग चलती रहती है, क्योंकि मार्केट में जब आप मार्केट पाँच परसेंट गिर भी रहा है ना, तब भी कोई भर भर के खरीद रहा है।
और पाँच परसेंट चल रहा है ना तब भी मार्केट में कोई ना कोई बेच रहा है। सोचने वाली बात है, इन दोनों एस्पेक्टों को समझने की बात है जिसमें जिसको जैसे फ़ायदा है, खासकर डिसिप्लिनरी बात कर किया जाए तो यदि उनमें रिस्क फैक्टर के अकॉर्डिंग फ़ायदा होती है तो भाव को भगवान कहते हैं, और वो मिल जाए तो फिर क्या दिक्कत है। ऐसा ही बात हम करते हैं और करते रहते आए। दोस्तों हमारे साइड से किसी भी कंपनी को लेकर कोई एडवाइजरी शामिल नहीं होता, कोई भी यहाँ पे जो जून तक का डेटा था उसमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन या नेट प्रॉफिट मार्जिन में लंबी गिरावट थी। इनकी पीयर्स की तरफ देखें तो पीयर्स में कंज्यूमर डिस्क्रिप्शनरी आइटम है, इसमें जो ऊंचाइयों पे थी उसमें पिछले दो साल में अच्छी खासी ग्रोथ लेवल दर्ज किया, कंपेयरिंग तो इससे इससे अच्छा खासा क्या है ग्रोथ लेवल बनाई है। मेरे तरफ से कोई भी ट्रेडिंग की बात ना कोई एडवाइजरी की बात शामिल है, only as a learning point of view से। यदि वीडियो एडिशन के अंदर आपको वैल्यू एडिशन मिलता हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। मिलते हैं कुछ नए Study के साथ, तब तक के लिए join, thank you so much for joining here.